Hi friends, welcome to our channel Siba pharmacist. तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे etizolam tablet के बारे में, इसका यूज क्या है, डोज क्या है और साइड इफेक्ट्स क्या है। तो दोस्तों डिटेल में बात करेंगे, तो इससे पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो अभी हमारे इस चैनल siba pharmacist को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टैप कर देना, क्योंकि यहां पर हम आपके लिए ऐसे ही फ्री में मेडिसिन का रिव्यू और हेल्थ टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों बात करेंगे Etizolam का, तो Etizolam है क्या? दोस्तों Etizolam एक सेडेटिव ड्रग है जो कि thieodiazepine क्लास का बिलोंग करता है। और इसके साथ साथ दोस्तों Etizolam कैसे काम करता है, Etizolam हमारे ब्रेन के ऊपर एक्ट करके जो भी प्रॉब्लम रहता है दोस्तों, जो कि हम इसका यूज सेक्शन में पता करेंगे, इसको ये सही करता है। लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे कि ये जो Etizolam के टैबलेट आता है, ये इसका स्ट्रेंथ कैसा रहता है, मतलब कौन कौन सी स्ट्रेंथ में ये मार्केट में अवेलेबल होता है। दोस्तों बेसिकली Etizolam जो टैबलेट है ये चार स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल होता है। जो पहला है दोस्तों वो है 0.25 mg, दूसरा है दोस्तों 0.5 mg और इसके साथ साथ 1 mg और 2 mg का जो हाई स्ट्रेंथ है दोस्तों Etizolam का, या फिर आप बोल सकते हो कि जो हाई स्ट्रेंथ है इसका 2 mg रहता है। तो ये चार स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल होता है दोस्तों Etizolam tablet. और इसके साथ साथ दोस्तों बात करेंगे कि इसका कुछ ब्रांड नेम का, क्योंकि जब आप मार्केट में जाओगे तो ये हो सकता है कि आपको Etizolam नाम से ना मिले, लेकिन इसका अगर कुछ ब्रांड नेम का बात करेंगे तो मैं कुछ फेमस ब्रांड नेम आपको बता देता हूं, जो कि है दोस्तों Etizola tablet, Etizep tablet, Etizest tablet और इसके साथ साथ Etilaam tablet. तो दोस्तों इस तरह का और भी अलग अलग ब्रांड अलग अलग नाम से मार्केट में अवेलेबल करवाते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम बात करेंगे कि ये जो Etizolam tablet है इसका यूज क्या है दोस्तों, जैसे कि ये ब्रेन के ऊपर एक्ट करता है तो ये एक सेडेटिव क्लास का ड्रग है। तो ये क्या करता है दोस्तों, बहुत ज्यादा डॉक्टर इसको इसीलिए प्रेस्क्राइब करता है, जो भी व्यक्ति को रात में नींद नहीं आती है उसको ये सही करता है। और इसके साथ साथ बहुत लोगों को नींद तो आ जाती है लेकिन बार बार नींद टूट जाती है और गहरी नींद में सो नहीं पाते हैं, तो भी डॉक्टर Etizolam का जो मेडिसिन है इसको देते हैं। और इसके साथ साथ बहुत लोगों को अपने फ्यूचर को लेकर टेंशन रहता है और इसके साथ साथ बहुत ज्यादा घबराहट होता है, तो इसको भी सही करने के लिए डॉक्टर Etizolam को प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आ, कुछ लोगों को यहाँ पर जो दिल के दौरा पड़ता है इसका भी सपोर्टिव मेडिसिन, मतलब मेन मेडिसिन नहीं है, लेकिन डॉक्टर जो मेन मेडिसिन के साथ इसको सपोर्टिव मेडिसिन के हिसाब से भी Etizolam का यूज करते हैं।
और इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम बात करेंगे कि इसका कुछ साइड इफेक्ट्स क्या रह सकता है, तो दोस्तों इसका बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट्स रह सकता है, जैसे कि जीभ मचलाना और इसके साथ साथ दोस्तों आपका सर चकराना और इसके साथ साथ वोमिटिंग वगैरह हो सकता है। और अगर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है तो डॉक्टर को जरूर जाके आपको दिखाना चाहिए। अभी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर डोज क्या रहता है Etizolam का। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर ही प्रेस्क्राइब करेंगे कि डोज क्या रहेगा, क्योंकि ये आप ऐसे ही मार्केट से खरीद के नहीं ले सकते, क्योंकि ये सेडेटिव क्लास का ड्रग है। ये बार बार मैं बोलता हूं कि ध्यान में रखिएगा, किसी का भी वीडियो देख के जाके आप मार्केट से मत खरीदिए, क्योंकि यहां पर क्या होता है दोस्तों, कुछ लोगों को कम स्ट्रेंथ में भी आराम मिल जाता है, कुछ लोगों को ज्यादा स्ट्रेंथ में। और इसके साथ साथ अगर मान लीजिए ये जो Etizolam जो केमिकल है ये आपके बॉडी के साथ सूट नहीं करता है तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में आप फंस सकते हो। तो इसीलिए ही ये जो मेडिसिन अगर आप ले रहे हो तो हमेशा डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लेना है कि कितना डोज आपके लिए सही रहेगा, ये सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर ही डिसाइड करेंगे और कब तक ये आपको दिया जाना चाहिए ये भी डॉक्टर आपको बताएंगे। लेकिन जो बेसिक इसका डोज रहता है मैं आपको बता देता हूं। इसका जो डोज रहता है दोस्तों सिर्फ दिन में एक बार लेना है और ये ज्यादातर रात में सोते टाइम दिया जाता है। लेकिन फिर भी डॉक्टर के हिसाब से ही ये जो मतलब आप 0.25 mg लोगे या 0.5 mg लोगे ये डिसाइड करेंगे दोस्तों सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर। तो देखिए दोस्तों मैं आपको तो बता दिया हूं कि Etizolam के बारे में। अभी बात करेंगे कि कौन कौन से ऐसे मरीज है जो इनको नहीं लेनी चाहिए, जो कि है अगर कोई गर्भवती है या फिर कोई स्तन्यपान कराने वाली महिला है, किसी का गुर्दे का बीमारी है, किडनी का बीमारी है, हार्ट का बीमारी है, तो ये सब अगर कोई पेशेंट है तो दोस्तों एक बार डॉक्टर से जरूर पूछ लीजिएगा। और इसके साथ साथ डॉक्टर जैसे आपको प्रेस्क्राइब करेंगे उसके हिसाब से आपको लेना पड़ेगा। हालांकि डॉक्टर से पूछने के बगैर आप इसको बिल्कुल भी मत लीजिए। और इसके साथ साथ छोटे बच्चों से दूर रखिए और ये सिर्फ वयस्क लोगों के लिए है। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम बात करेंगे कि कौन कौन से ऐसे क्लास का मेडिसिन है जो अगर आप लेते हो तो थोड़ा ज्यादा प्रॉब्लम कर सकता है Etizolam। अगर मान लीजिए कि कोई भी यहां पर गैस्ट्रो टैबलेट ले रहे हो या फिर सीजा टैबलेट ले रहे हो और जो कि हमारा सिसाप्राइड क्लास से बिलोंग करती है, तो ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम करता है दोस्तों Etizolam। और इसके साथ साथ अगर कोई क्लोजापाइन क्लास का कोई मेडिसिन आप ले रहे हो या फिर मॉर्फिन क्लास का कोई मेडिसिन आप ले रहे हो या फिर डिसल्फिराम क्लास का कोई मेडिसिन ले रहे हो, क्लोनिडाइन क्लास का मेडिसिन ले रहे हो, कीटोकोनाजोल और इसके साथ साथ मेटोक्लोप्रामाइड क्लास का कोई मेडिसिन ले रहे हो या फिर सेट्रिजिन अगर आप ले रहे हो, सेट्रिजिन क्लास का भी अगर कोई मेडिसिन ले रहे हो, जैसे कि अगर कुछ ब्रांड नेम का बात करेंगे तो सेटसिप हो गया, चेस्टन कोल्ड सस्पेंशन हो गया, तो अगर आप ऐसा कुछ ले रहे हो तो इसके साथ आप Etizolam को गलती से भी मत लेना, नहीं तो भारी नुकसान आपका हो सकता है। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम बात करेंगे कि कंट्रा इंडिकेशन किस किस के साथ हो सकता है, अगर कौन ऐसा पेशेंट है जो इसको नहीं लेना चाहिए। अगर मान लीजिए कि किसी का काला मोतियाबिंद है या फिर किसी का आप बोल सकते हो कि रेस्पिरेटरी डिजीज सिंड्रोम है, तो इसके साथ साथ किसी का लिवर रोग है, तो भी आप Etizolam क्लास का मेडिसिन बिल्कुल भी मत लेना। तो दोस्तों देखिए मैं आपको सब कुछ बता दिया हूं, तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लगा है तो Like Share Subscribe जरूर कर देना। पूरे वीडियो वॉच की इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much.